प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
नमस्कार, साप्ताहिक राशिफल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आपका आने वाला सप्ताह कैसा बीतेगा। हम जो आपको साप्ताहिक राशिफल बताते हैं वो रविवार से लेकर के शनिवार तक का होता है, क्योंकि सप्ताह की शुरुआत रविवार से होती है। तो ये जो साप्ताहिक राशिफल है ये 22 जनवरी 2023 से 28 जनवरी 2023 तक का है, यानी रविवार से शुरू करके शनिवार तक का है। तो सबसे पहले आपको ग्रहों की स्थिति बता देते हैं कि रविवार को ग्रहों की स्थिति क्या रहेगी और फिर उसके गोचर के हिसाब से आपका साप्ताहिक राशिफल बताते हैं। तो देखिए, 22 जनवरी 2023 रविवार के दिन मेष राशि में राहु बैठे हुए हैं, वृष राशि में मंगल विराजमान है, तुला राशि में केतु बैठे हुए हैं, धनु राशि में बुध बैठे हुए हैं और मकर राशि में तीन ग्रह बैठे हैं, सूर्य, शुक्र और चंद्रमा। चंद्रमा सवा दो दिन में राशि बदल देते हैं तो मकर से निकलकर फिर कुंभ में जाएंगे, फिर मीन में जाएंगे। तो और ये तो हो गई मकर राशि की बात। फिर कुंभ में शनिदेव विराजमान हैं और मीन राशि में देवगुरु बृहस्पति बैठे हुए हैं। तो इस तरीके से नौ ग्रहों की ये स्थिति है 22 जनवरी को। अब आइए जानते हैं कि ग्रहों के गोचर के हिसाब से आपकी राशि पर क्या असर होगा, आपका आने वाला सप्ताह कैसा होगा। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों की धन की स्थिति इस सप्ताह बेहतर होगी। बस आपको अपना कार्य पूरी सजगता से करना होगा, यानी धैर्य से अपना काम करना है, जल्दबाजी में कोई भी बड़ा डिसीजन नहीं करना है। इस सप्ताह मेष राशि वाले यदि यात्रा पर भी जाएंगे तो यात्रा से भी उनको लाभ होगा। समय अनुकूल है, परिवार से आपको सपोर्ट मिलेगा। यदि कोई महत्वपूर्ण फैसला करना चाहते हैं मेष राशि वाले तो मंगलवार के दिन कर सकते हैं। शुभ रंग होगा आपके लिए लाल और उपाय उपाय है आपके लिए प्रतिदिन पूरे सप्ताह हनुमान चालीसा का पाठ करें तो आपका सप्ताह बहुत अच्छा बीतेगा, क्योंकि मंगल की राशि है आपकी और मंगल की राशि वाले यदि नियमित रूप से हनुमान चालीसा पढ़ें तो हनुमान जी की कृपा से सारे संकट दूर होते हैं और फायदा होता है। बारी आ गई अब वृष राशि की। वृष राशि का स्वामी शुक्र हमने आपको बताया कि मकर राशि में विराजमान है। वृष राशि वाले अपने काम पर ध्यान दें, भाग्य का सपोर्ट आपको मिलेगा। जितना आप मेहनत से काम करेंगे उतने अच्छे रिजल्ट आपको आने वाले सप्ताह में प्राप्त होंगे।
वृष राशि वाले अपने फाइनेंशियल डिसीजन अगर लेना चाहते हैं तो आपके लिए महत्वपूर्ण दिन है शुक्रवार, उस दिन ले सकते हैं। घर परिवार से आपको सपोर्ट मिलेगा। मन की जो टेंशन है वो इस सप्ताह दूर होगी। अपने करियर को आगे बढ़ाने के लिए आप चाहें तो नए सिरे से योजना बनाकर प्रयास कर सकते हैं। समय वृष राशि वालों के लिए अनुकूल है। शुभ रंग होगा आपके लिए व्हाइट कलर यानी सफेद रंग और उपाय प्रतिदिन दुर्गा चालीसा का पाठ करें। मिथुन राशि। मिथुन राशि का स्वामी बुध इस समय धनु राशि में विराजमान है। मिथुन राशि वालों को करियर के क्षेत्र में इस सप्ताह सफलता मिलेगी। जो लोग बिजनेस करते हैं व्यापार में लाभ होगा। मिथुन राशि वाले किसी से ऐसा वादा ना करें जो आपको लगे कि आप पूरा नहीं कर सकते हैं। अपनी वाणी का प्रयोग सोच समझ कर करिएगा। आपके अंदर नेतृत्व क्षमता इस सप्ताह और बढ़ेगी। कोई फाइनेंशियल डिसीजन लेना चाहते हैं तो मिथुन राशि वाले इस सप्ताह बुधवार के दिन ले सकते हैं। शुभ रंग है आपके लिए हरा और उपाय इस सप्ताह बुधवार के दिन भगवान गणेश के मंदिर में बेसन के लड्डुओं का भोग लगाकर प्रसाद बांट दें तो आपका सप्ताह अच्छा बीतेगा। बारी आ गई अब कर्क राशि की। कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा सप्ताह के पहले दिन रविवार के दिन जो है मकर राशि में विराजमान है और सवा दो दिन में राशि बदलकर कुंभ में चले जाएंगे, फिर आगे मीन में जाएंगे। तो कर्क राशि वालों के लिए ये समय हर काम धैर्य से करने का है। अपने स्वभाव में किसी भी तरह का उतावलापन ना बढ़ने दें और एग्रेशन से बचें। धैर्य रखिए। आपके काम अगर थोड़ा डिले से भी होते हैं तो परेशान मत होइएगा, काम होंगे अवश्य। इस सप्ताह यदि कोई फाइनेंशियल डिसीजन कर्क राशि वाले लेना चाहते हैं तो सोमवार के दिन आप ले सकते हैं। कर्क राशि वालों की क्रिएटिव क्षमता और बढ़ेगी। रिश्तेदारों के साथ जो अनबन है वो भी इस सप्ताह दूर हो जाएगी। शुभ रंग है आपके लिए सफेद और उपाय पूरे सप्ताह नियम बना लीजिए, प्रतिदिन भगवान शिव को जल चढ़ाएंगे तो आपका पूरा सप्ताह बहुत अच्छा बीतेगा। बारी आ गई अब सिंह राशि की। सिंह राशि का स्वामी सूर्य इस सप्ताह मकर राशि में विराजमान है। सिंह राशि वालों को धन लाभ होगा, आपकी मन की टेंशन दूर होगी। सरकार से संबंधित जो काम है आपके रुके पड़े हैं वो भी बनेंगे। सिंह राशि वालों की कार्य क्षमता और बढ़ेगी। पूरे उत्साह से काम करने का सप्ताह है। यदि कोई महत्वपूर्ण फैसला करना चाहते हैं तो आप मंगलवार के दिन और बृहस्पतिवार के दिन कर सकते हैं। शुभ रंग है आपके लिए लाल और उपाय प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें।
बारी आ गई अब कन्या राशि की। कन्या राशि का स्वामी बुध धनु राशि में विराजमान है। कन्या राशि वालों की धन की स्थिति इस सप्ताह बेहतर होगी, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी और आप जो काम करना चाहते थे अभी तक नहीं कर पा रहे थे उसे करने में कामयाब होंगे। यदि यात्रा पर जाना चाहते हैं, टूर पर जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, उसके लिए भी समय अनुकूल है। कन्या राशि वाले ध्यान रखें कि अपने स्वभाव में उग्रता ना बढ़े, बिल्कुल विनम्र होकर के काम करना है। कोई फाइनेंशियल डिसीजन लेना है तो बुधवार के दिन आप ले सकते हैं। शुभ रंग होगा आपके लिए हल्का हरा और उपाय, आप बुधवार के दिन भगवान गणेश के मंदिर में हरे फल का भोग लगाकर प्रसाद बांटें। बारी आ गई अब तुला राशि की। तुला राशि का स्वामी शुक्र कुंभ राशि में विराजमान है, मकर राशि में विराजमान है। सूर्य और चंद्रमा के साथ सप्ताह के पहले दिन युति कर रहा है। तो तुला राशि का जो स्वामी शुक्र है इस सप्ताह आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाला है। जो आप काम करेंगे उससे अच्छा धन लाभ होगा, इसलिए एक्टिव होकर के इस सप्ताह काम करें। लेकिन साथ ही अपने खर्चों को कंट्रोल में रखिएगा, खर्च आपके अचानक बढ़ सकते हैं। अपने रिश्तेदारों के साथ संबंधों को यदि मजबूत करना चाहते हैं तो इस सप्ताह आगे बढ़कर पहल करिएगा, रिश्तों में सुधार होगा। भाग्य का सपोर्ट तुला राशि वालों को मिलेगा। तुला राशि वाले यदि कोई महत्वपूर्ण फैसला करना चाहते हैं तो आप शुक्रवार के दिन कर सकते हैं। तुला राशि वालों के लिए शुभ रंग होगा क्रीम और उपाय प्रतिदिन दुर्गा चालीसा का पाठ करें। बारी आ गई अब
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
तुला के बाद वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल वृष राशि में विराजमान है। वृश्चिक राशि वाले सप्ताह के दौरान किसी से भी बातचीत करते समय एग्रेशन ना दिखाएं, क्रोध से आपको बचना होगा। आपकी लीडरशिप क्वालिटी निखर कर आएगी, लेकिन काम करते समय धैर्य दिखाएं, गुस्सा ना दिखाएं। और रिश्तेदारों के साथ कोशिश करें कि रिलेशनशिप अच्छे बने रहें, मतभेद ना बढ़ें। इसके लिए आपको पहल करनी होगी। फाइनेंशियल लिहाज से यह सप्ताह बहुत अच्छा है। अगर कोई फाइनेंशियल डिसीजन लेना चाहते हैं तो आप मंगलवार के दिन ले सकते हैं। आर्थिक स्थिति आपकी ठीक रहेगी। धन को लेकर बहुत ज़्यादा टेंशन ना लें। कोशिश करें कि आपके खर्चे आपके कंट्रोल में रहें। शुभ रंग है आपके लिए लाल और उपाय प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। बारी आ गई अब धनु राशि की। धनु राशि का स्वामी बृहस्पति मीन राशि में विराजमान है। आलस्य छोड़कर काम करने का सप्ताह है। आपका मान सम्मान बढ़ेगा और जिस क्षेत्र में आप काम कर रहे हैं उस क्षेत्र में आगे बढ़ने के अवसर भी आपको इस सप्ताह प्राप्त होंगे। सीनियर अधिकारी आपसे प्रसन्न होंगे।
धनु राशि वाले यदि लंबी दूरी की यात्रा पर जाना चाहते हैं तो इस सप्ताह रुक जाएं। फाइनेंशियल डिसीजन लेना है तो बृहस्पतिवार के दिन ले सकते हैं। शुभ रंग होगा पीला और उपाय नियम बना लीजिए, प्रतिदिन भगवान विष्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का 108 बार जाप करेंगे। बारी आ गई अब मकर राशि की। मकर राशि का स्वामी शनि जो है कुंभ राशि में विराजमान है। मकर राशि वाले अपने खर्चों को कंट्रोल करें, लंबी दूरी की यात्रा से बचें, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें और हाँ, किसी से कोई ऐसा वादा ना करें जो आपको निभाना मुश्किल पड़ जाए। तो अपने मन में बेचैनी ना बढ़ाएं, धैर्य से काम करने का सप्ताह है। जितनी मेहनत करेंगे उतना ही धन आपको प्राप्त होगा, तो काम करने में पीछे मत रहिएगा। कोई फाइनेंशियल डिसीजन लेना है तो आप शुक्रवार के दिन ले सकते हैं। शुभ रंग होगा आसमानी और उपाय शनिवार के दिन किसी गरीब को भोजन कराएं। कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को इस सप्ताह भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। कार्य क्षेत्र में आपकी स्थिति बेहतर होगी। धन लाभ के लिए प्रयास अपने और तेज करने होंगे। बस धैर्य से काम करिएगा। अगर कोई काम समय पर नहीं हो रहे हैं तो धैर्य रखिएगा, वो काम होंगे, थोड़ा टाइम ज़्यादा ले सकते हैं। क्रिएटिविटी आपकी और अच्छे से बढ़ेगी। कुंभ राशि वाले यदि कोई फाइनेंशियल डिसीजन लेना चाहते हैं तो शुक्रवार और शनिवार के दिन ले सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए है सफ़ेद और उपाय प्रतिदिन भगवान शिव को जल में थोड़ा सा दूध मिलाकर अर्पित करिए। बारी आ गई मीन राशि की। मीन राशि का स्वामी बृहस्पति मीन राशि में ही विराजमान है। मीन राशि वाले इस सप्ताह एक्टिव होकर काम करेंगे। अचानक आपको धन लाभ होगा, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा, घर परिवार से भी सपोर्ट मिलेगा। तो आलस्य छोड़कर काम करने का सप्ताह है। मीन राशि वाले कोशिश करें कि कोई भी काम डिले ना हो, उसे समय पर अवश्य पूरा करें। धन लाभ के लिए अपने कार्य क्षेत्र में और ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। इस सप्ताह कोई फाइनेंशियल डिसीजन लेना चाहते हैं तो आप बृहस्पतिवार के दिन ले सकते हैं। शुभ रंग होगा केसरिया और उपाय इस सप्ताह बृहस्पतिवार के दिन किसी गरीब को पीले फल दान करें तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। तो आपका सप्ताह बहुत अच्छा बीते, आपके सप्ताह में आपके सारे काम बने, ऐसी हम शुभकामना आपको देते हैं। भगवान आप पर कृपा करें, आपकी मनोकामना पूर्ण करें। देखते रहिए astro तक। मुझे दीजिए अनुमति। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।